तो नमस्कार सभी भाइयों को। तो भाई स्वागत है आपका अपने YouTube channel जिसका नाम है Gourav Fitness। तो देखिए आज होने वाला हमारा Day 14 हमारी Bulking सीरीज का, और सबसे पहले बात करेंगे अपना SARMS ki pct का कि SARMS के लिए PCT क्या होगी। साथ में कुछ भाइयों के क्वेश्चन थे, सर हमें ओरिजिनल SARMS कहाँ से मिलेंगे, तो इसी ब्लॉग के अंदर आपको सारी चीज़ का सॉल्यूशन मिलेगा, तो आपको वीडियो में बने रहना है। साथ में हम करेंगे अपना लोअर बैक, फोर आर्म्स और हैमस्ट्रिंग का वर्कआउट। तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को शेयर कर देना।
तो भाई फर्स्ट एक्सरसाइज है हमारी रिस्ट रोलर से। तो रिस्ट रोलर से हम अपने दो सर्कल कंप्लीट करेंगे। वेट हमने लगाया हुआ है पाँच के जी। तो देखिए वेट आप अपने हिसाब से लगाएं जितने आपकी मसल में स्ट्रेंथ और जिस वेट को आप कंट्रोल कर सकते हैं। ज़्यादा हैवी आपको फोर आर्म्स की एक्सरसाइज में वेट नहीं लगाना, क्योंकि ज़्यादा हैवी के साथ आपको कंट्रोल करना मुश्किल हो जाएगा और आपके रिस्ट में इंजरी के चांसेस भी हो सकते हैं। तो इसी तरीके से ट्राई करें जब तक देखिए आप सीधी एल्बो से कर पा रहे हैं तो सीधी एल्बो से करें, क्योंकि उसमें टाइम आपके फोर आर्म्स ज़्यादा इंगेज होते हैं। अगर आपसे वेट बिल्कुल नहीं उठा जा रहा तो आप एल्बोज को थोड़ा फोल्ड कर सकते हैं। देखिए अब सुपर सेट कर रहे हैं हम अपना रिस्ट कर्ल। तो रिस्ट कर्ल हमारे इस जिम में देखिए मशीन नहीं है तो हम अपना बार से कर रहे हैं, तो आप भी रॉड के साथ या डंबल के साथ कर सकते हैं। तो ये हमारा सुपर सेट में सेकंड वर्कआउट है। और देखिए रेपिटेशन आप अपने आठ से दस रखें, ज़्यादा आपको हैवी वेट नहीं लगाना, बस आपको कंट्रोल तरीके से वेट को उठाना है। ये नहीं कि आप नीचे एकदम से वेट जा रहा है और ऊपर आप पूरा रिस्ट को कर्ल कर ही नहीं रहे, तो उस टाइम आपके मसल पे इतना इफेक्ट नहीं आएगा। तो आपको इसी तरीके से करना है। तो देखिए अब करेंगे अपना सेकंड सेट। सेट के बीच में रेस्ट लें आप लगभग चालीस से पचास सेकंड का। तो हमने देखिए ढाई के जी वेट और बढ़ा लिया है, तो आप भी वेट बढ़ा सकते हैं अगर आपकी मसल में उतनी स्ट्रेंथ है वेट को संभालने की। और देखिए वेट थोड़ा हैवी है तो मैं इसे दो सर्कल में करूंगा, पहले एक सर्कल कंप्लीट करूंगा, उसके बाद थोड़ा रेस्ट करूंगा, फिर अपना सेकंड सर्कल कंप्लीट करूंगा। तो आप भी इस तरीके से उठाएं, थोड़ा रेस्ट ले लें अगर आपको बीच में रेस्ट लेना, उसके बाद अपना सेकंड सर्कल वो अटेम्प्ट करें। तो देखिए आपको मसल पे स्ट्रेस लोड डालना पड़ेगा, उसके बिना आपकी मसल कभी ग्रो नहीं करेगी। देखिए एक्सरसाइज और ट्रेनिंग में बहुत फ़र्क है। एक्सरसाइज सभी लोग करते हैं, लेकिन ट्रेनिंग उनमें से सिर्फ एक दो ही लोग करते हैं। तो आपको ट्रेनिंग करनी है, एक्सरसाइज नहीं करनी अगर आपको मसल बिल्ड करने हैं अपने। तो आपको कंफर्ट जोन से बाहर निकलना पड़ेगा। तो सुपर सेट में हमारा लास्ट एंड फाइनल सेट है फर्स्ट एक्सरसाइज का, ये हमारी रिस्ट कर्ल। तो इसमें सेम वेट से करेंगे अपना वही दस से बारह रेपिटेशन।
तो कंट्रोल तरीके से करें, रिस्ट को सेफ रखें, क्योंकि रिस्ट में इंजरी बहुत ज़्यादा होती है, तो आप रिस्ट में आपको इंजरी नहीं करनी ज़्यादा वेट उठा के। और देखिए जो sarms ki pct है वो हम फोर आर्म्स के वर्कआउट के बाद डिस्कस करेंगे, तो आप फोर आर्म्स का वर्कआउट देखें तब तक। अगर आपको सीधा sarms ki pct देखनी है तो आप सीधा वीडियो को स्किप कर सकते हैं। और हमारा सेकंड जो वर्कआउट है हमारे फोर आर्म्स का वो है हमारे हैमर कर्ल, उसके साथ सुपर सेट करेंगे हम रिवर्स रिस्ट कर्ल। तो आप देखें, मैं आपको सिर्फ एक सेट करके दिखाऊंगा इसका। तो मैंने 15 केजी के डंबल लिए हैं और मैं 10 से 12 रेपिटेशन करूंगा और मैं अल्टरनेट कर रहा हूं डंबलों को। आप एक साथ भी कर सकते हैं, वो आपके ऊपर है कि आपको किस तरीके से ज़्यादा इफेक्ट लगता है। मुझे इफेक्ट बैठ के और ऑल्टरनेटिव हैमर कर्ल करने में ज़्यादा इफेक्ट आता है, तो मैं इस वजह से बैठ के कर रहा हूँ और ऑल्टरनेट कर रहा हूँ। आप एक साथ भी इन्हें कर सकते हैं। और देखिए रिवर्स कर्ल जो इसके बाद एक्सरसाइज होगी उसमें एक बात याद रखें, आपको ज़्यादा हैवी वेट नहीं लेना, क्योंकि हैवी वेट रिवर्स कर्ल में करना थोड़ा मुश्किल होता है। तो आप कम वेट से करें, आप 2.5 या खाली रॉड से ट्राई करें अगर आपकी स्टार्टिंग है तो। तो अच्छे से एक्सरसाइज करें, जब तक आप अच्छे से वेट को नहीं संभाल पा रहे तो आपकी मसल पे बिल्कुल भी इफेक्ट नहीं आना। तो जब तक इफेक्ट नहीं आएगा तो आपकी एक्सरसाइज करने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो ये हमारी रिवर्स रिस्ट कर्ल है, मैं इसे 5 केजी से कर रहा हूँ। आप बस इसे या तो खाली रॉड से करें या 2.5 केजी से करें। तो भाई इसके हमें दो सेट करने हैं और अब हम इसके बाद करेंगे अपने PCT का कि SARMs के लिए आपको PCT किस तरीके से करनी है। तो फोर आर्म्स का वर्कआउट खत्म। तो देखिए सबसे पहले बात करते हैं SARMs का। तो आप सभी को मैंने बताया था कि आपको Bulking में M K six seven seven, R A D और एल जी डी यूज़ करने हैं, तो उसकी PCT होगी किस तरीके से। तो देखिए इसके लिए आपको तीन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। एक तो आपको nolvadex, दूसरा आपको hucog, hucog आपको BSV कंपनी का लेना है और BSV का क्यों लेना है उसका भी मैं आपको रीज़न बताऊंगा। और लास्ट में हम बात करेंगे Clomid की। देखिए nolvadex आपके 10 एम जी या 20 एम जी दो पोटेंशी में आती है और आपको केमिस्ट के पास या तो nolvadex के नाम से मिल जाएगी या टेमोक्सीफेन के नाम से मिल जाएगी। अब बात करते हैं hucog की। आपको hucog BSV कंपनी का क्यों लेना है। देखिए BSV है हमारी भारत सीरम, तो इसका आपको इस वजह से लेना है क्योंकि ये हमारा लिक्विड फॉर्म में आता है और जो बाकी कंपनियां पाउडर फॉर्म में बनाती हैं उसका जो टाइम होता है वो अगर हमने वो पाउडर को वाटर बना लिया ना तो उसका सिर्फ 8 घंटे का टाइम होता है और हमें उतनी डोज नहीं लेनी, हमें एक को ही बार बार यूज़ करना है। लगभग एक हमारी 5000 IU की ऑयल होती है, वो लगभग 7 से 8 दिन चलेगी। तो आपको इस वजह से अगर आप पाउडर वाला लोगे उसे लिक्विड बनाओगे तो वो 8 घंटे में ख़राब हो जाएगा, लेकिन BSV वाला पहले लिक्विड आता है और उसका जो टाइम होता है वो ज़्यादा होता है, इस वजह से आपको BSV कंपनी का लेना है। अब बात करते हैं हम Clomid की। तो Clomid आपकी 50 एम जी की पोटेंसी में आएगी, तो आप Clomid के नाम से ही वो केमिस्ट के पास आपको मिल जाएगी।
लेकिन इसमें देखिए एक दिक्कत ये है आपको कि कौन-कौन से कंपाउंड एक साथ यूज करने हैं, तो आपको देखिए तीनों चीज़ें एक साथ यूज करने की ज़रूरत नहीं है अपनी sarms ki pct के लिए। सिर्फ आप दो चीज़ें यूज़ करें, या तो nolvadex या Clomid या nolvadex या hucog। तो इनमें से आपकी चॉइस है कि आपको कौन सा यूज़ करना है। देखिए आपको थोड़ा सा और बताऊंगा कि आपको किस डोज में यूज़ करना है और कौन सी चीज़ आपके लिए कब फ़ायदेमंद होगी। देखिए भाई आपको sarms ki pct के मैं बता देता हूँ। देखिए hucog जो हमारा Clomid होता है उनका सेम काम है, हमारे सप्रेस हुए जो टेस्टोस्टेरोन है उन्हें दोबारा रिकवरी पे लाना। तो आपको hucog अपने sarms ki pct में यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन वो आपको मैं जनरल नॉलेज के लिए बता रहा हूँ कि आपको hucog कैसे यूज़ करना है। तो सिर्फ सबसे पहले बात करते हैं अपने sarms ki pct का। तो भाई sarms ki pct में आपको Clomid लेना है चालीस एम जी में, डेली आप किसी भी टाइम पे लें, लेकिन आपको इस जैसे आप आज जिस टाइम पे ले रहे हैं तो कल भी आपको उसी टाइम पे लेना है। सेम केस हमारे nolvadex का है, तो nolvadex आप तीस एम जी लें और सेम टाइम पे आप दिन में कभी भी ले सकते हैं जब आपका मन करे। तो आपको ये साइकिल लगभग आपके इक्कीस दिन तक चलानी है। उसके बाद अपनी बॉडी का आपको अंडरस्टैंड करना है कि आपके टेस्टोस्टेरोन दोबारा रिकवरी पे आए हैं या नहीं। तो अब ये बात आती है कि आपको पता कैसे लगेगा कि आपके टेस्टोस्टेरोन दोबारा रिकवरी पे आए हैं या नहीं। तो उसके लिए आप भाई ब्लड टेस्ट करा सकते हो, उसके जरिए भी आपको पता लग जाएगा, या फिर आपको अपनी बॉडी से ही पता लग जाएगा कि आपके टेस्टोस्टेरोन दोबारा रिकवरी पे हैं या नहीं। अगर नहीं है तो आप पंद्रह दिन और चला सकते हैं, तो आपके चालीस दिन के अंदर टेस्टोस्टेरोन रिकवरी पे आ जाएंगे हंड्रेड परसेंट। और देखिए भाई एक आपको छोटी सी सलाह और दे देता हूँ, आपको एंटी एस्ट्रोजन जो nolvadex लेट्रोजोल वगैरह होती हैं या एनेस्ट्रोजोल है, वो आपको लंबे टाइम तक नहीं जला चलाए रखनी, क्योंकि वो आपके ब्लड कोलेस्ट्रॉल के ऊपर बहुत ज़्यादा इफेक्ट डालती हैं, तो जिससे आपका एलडीएल बढ़ जाएगा और आपको हार्ट प्रॉब्लम भी आ सकती है। तो ज़्यादा लंबे टाइम तक यूज़ ना करें, आप तीस या पैंतीस दिन की साइकिल रखें अगर आपके टेस्टोस्टेरोन रिकवरी पे नहीं आ रहे। अगर तब भी नहीं आ रहे हैं तो भाई किसी डॉक्टर से कंसल्ट करें। और आपको देखिए hucog अभी डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, hucog तो जब हम बहुत लंबी साइकिल steroid cycle पे होते हैं तो तब के लिए होता है, तो आप Clomid और nolvadex आपके लिए काफ़ी होते हैं। तो भाई इनके भी साइड इफेक्ट होते हैं, तो लंबे टाइम के लिए ये भी सही नहीं है।
तो भाई आपको देखिए PCT मैंने बता दी, तो हमारा forearms का वर्कआउट भी ख़त्म हो चुका है। तो भाई अब चलते हैं अपना लोअर बैक के वर्कआउट पे। तो देखिए लोअर बैक के वर्कआउट के लिए हमारे मैं हाइपर एक्शन कर हाइपर एक्सटेंशन करता हूँ, लेकिन अभी मैं डेडलिफ्ट कर रहा हूँ, तो आप भी डेडलिफ्ट कर सकते हैं। अगर आपका बिगिनिंग लेवल पे है तो आप हाइपर एक्सटेंशन करें, आपको डेडलिफ्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है।
और देखिए डेडलिफ्ट करने का मेरा तरीका थोड़ा सा अलग है। मैं ऊपर से नीचे से ऊपर आने में चार पोज लेता हूँ। अगर आपकी फिटनेस स्ट्रेंथ अच्छी है तो आप इस तरीके से करें, नहीं तो आपकी इससे लोअर बैक भी इंजर्ड हो सकती है, तो आप इस तरीके से ना करें। आप एक साथ उठें ऊपर और एक साथ नीचे आएँ। ये उनके लिए है जो बहुत ज़्यादा एडवांस है और जिनकी लोअर बैक इतना स्ट्रेस को झेल सकती है। तो आठ से दस रेपिटेशन आपको डेडलिफ्ट के करने हैं। तो तरीका मैंने आपको बता दिया, आपको पॉज करके करना है, सिंपल करना है। तो भाई अब करेंगे अपना हैमस्ट्रिंग के लिए। तो हैमस्ट्रिंग के लिए सीटेड लेग कर्ल से बढ़िया कोई एक्सरसाइज नहीं है। तो भाई सीटेड लेग कर्ल का आपको एडवांटेज बता देता हूँ आपके लाइंग लेग कर्ल के कंपेयर में। लाइंग लेग कर्ल में आपके हिप्स स्टेबल नहीं होते, लेकिन आपके इसके ऊपर हिप्स स्टेबल होते हैं, इस वजह से आपके हैमस्ट्रिंग पे ज़्यादा इफेक्ट आता है। तो आप सीटेड लेग कर्ल करें as compare to lying leg curl. तो आपको समझ आ गया कि आपको लाइंग लेग कर्ल क्यों नहीं करनी। तो आप इसके, इसको हाई रैप पे भी कर सकते हैं, तो बारह से पंद्रह रेपिटेशन पे करें, इसको आपको दो सेट करने हैं। तो भाई फाइनल एक्सरसाइज हमारे ग्लूट्स और हमारे हैमस्ट्रिंग के लिए हमारी स्टिफ लेग डेडलिफ्ट। तो ये आप इस पार्शियल तरीके, पार्शियल रैप में करें तो आपको नी तक आना और नीचे पूरा जाना है। तो आप इस तरीके से दस से बारह रेपिटेशन करें, मसल माइंड कनेक्शन बना के रखें, तभी आपको इफेक्ट आएगा। और ट्राई करें कि आपकी अपर बॉडी ज़्यादा स्टेबल रहे। तो देखिए आज का वर्कआउट हमारा यहीं ख़त्म होता है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को शेयर कर देना। तो जय श्री राम सभी भाइयों को।